राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ सहजन आलू की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी की रेसिपी, जिसे बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, टेस्ट इसका कमाल का होने वाला है। टेस्ट ना आप इसका भूल नहीं पाएंगे, बार-बार बनाने का मन करेगा। तो चलिए आसान सी रेसिपी है, जल्दी से आपके साथ शेयर करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सोहिजन को ढाई से तीन इंच के लंबाई में कट कर लीजिए। लंबाई छोटा बड़ा आप अपने पसंद से भी कर सकते हैं। साथ में आलू को भी हम लंबाई शेप में ही कट कर लिए हैं, दोनों बराबर मात्रा में लिए हैं। अब एक टेस्टी सा मसाला बनाना है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा मसाला बनाना है जिससे सब्जी का टेस्ट कमाल का हो जाएगा। थोड़े से लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची और दो तीन चम्मच के करीब भुना हुआ मूँगफली, एक चम्मच भर के पीला वाला सरसों और आधा चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। थोड़े से ब्लैक पेपर भी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसे महीन पीस लेंगे, एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो मेन जो सब्जी में टेस्ट आएगा ना वो इसी मसाले से आएगा। इसे अच्छे से हम पीस लिए हैं और गैस पे कढ़ाई चढ़ाई, इसमें डाल देंगे तेल। थोड़ा सा ज़्यादा हम तेल ले रहे हैं, आप चाहे तो थोड़ा कम भी तेल ले सकते हैं। हम यहाँ पे आलू और सोयाबीन को अच्छे से फ्राई करना चाहते हैं, क्योंकि फ्राई करने से ना सब्जी में टेस्ट तो बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाता है। तो आप चाहे तो इसे थोड़ा सा तेल रख के ना भून सकते हैं। हम यहाँ पे आलू को फिफ्टी परसेंट भून लिए हैं, उसके बाद इसमें सोहिजन डाल दिए हैं और फिर से इसे हम भूनेंगे थोड़ी देर। सोहिजन के ऊपर ना एक हल्का सा ब्राउन लेयर आ जाएगा, आप देख सकते हैं किसी किसी सोहिजन में दिख रहा है, तब तक आप इसे भून लीजिएगा। तो सोहिजन में एक कच्चापन का जो टेस्ट रहता है ना वो निकल जाएगा, बहुत अच्छा टेस्ट इसका हो जाएगा। जो तेल बचा हुआ था उसी में काला सरसों और जीरा डाल दिए हैं। दो तीन यहाँ पे साबुत लाल मिर्ची भी डाल दीजिएगा। हल्का सा इसे हम भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज के प्याज को रफली चॉप करके डाल दिए हैं। प्याज का कलर चेंज हो जाए, फिफ्टी परसेंट तक प्याज सॉफ्ट हो जाए तब तक ही भूनिएगा, एकदम से ब्राउन नहीं करना हमें प्याज को। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे मसाले का जो पेस्ट बनाए हैं ना, सारे मसाले मिक्स करके, लहसुन, अदरक, मूंगफली, हरी मिर्ची, जीरा, धनिया, सरसों, वो सब डाल दिए हैं। और यहाँ पे ना थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे टेस्ट के अनुसार, नमक और तीखा जैसा पसंद करते हैं उस हिसाब से मिर्ची पाउडर डालिएगा। हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाले हैं, तीखा के लिए हरी मिर्ची जो डाले थे ना उसी से ये तीखा हो जाएगा। तीखा जैसा पसंद करते हैं ना उस हिसाब से यहाँ पे मिर्ची ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा सा मसाले को बस मिक्स किए हैं, भुने नहीं है। उसके बाद टमाटर डाल दिए हैं दो मीडियम साइज़ के, इसे भी मिला लीजिए और भून लीजिए तब तक जब तक मसाले से तेल अलग ना हो जाए। थोड़ी देर के लिए आप इसे कवर कर दीजिए। कवर कर देने से ना मसाला बहुत जल्दी भुना जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले ने तेल पूरी तरह से छोड़ दिया है, मतलब मसाला हमारा भुना चुका है। तो इसे मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद सोहिजन आलू को जो भून के रखे हुए हैं ना वो इसमें डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें भर के पानी डाल देंगे। मतलब कि हम थोड़ा सा ना पतला वाला ग्रेवी बना रहे हैं, आप अगर गाढ़ा वाला ग्रेवी बनाना चाहते हैं ना तो थोड़ा कम भी पानी डाल सकते हैं। और आलू सोयाबीन ना अभी पूरी तरह से पका नहीं है, इसको पकने में भी टाइम लगेगा। तो उसी हिसाब से पानी डालिएगा जैसा भी आपको ग्रेवी चाहिए। तो थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद थोड़ा सा पानी और डाल देंगे और कवर करके चार पाँच मिनट पका लेंगे, या तब तक पका लीजिए जब तक आलू सहजन पूरी तरह से पक ना जाए। तो यहाँ पे हम चार पाँच मिनट पकाए हैं, सहजन आलू दोनों पूरी तरह से पक चुका था। उसके बाद हम गैस बंद कर दिए हैं। थोड़ी देर हम इसे ढके हुए छोड़ दिए थे और अब ये सब्जी पूरी तरह से सर्व करने के लिए तैयार है। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी ना थोड़ा सा हम पतला बनाए हैं। अगर आप गाढ़ा ग्रेवी रखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, अभी भी आप बिना कवर किए हुए इसे थोड़ी देर पका लीजिए तो ये गाढ़ी हो जाएगी, पर हम इसे पतला ही रखेंगे। और यहाँ पे हम इसे सर्व कर लिए हैं। बनाइएगा, बताइएगा ज़रूर कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनके तैयार होता है। तो अगर रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।